हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारी एक नई वीडियो में। तो देखिए, आज हम बताएंगे जो हमारा चेहरा होता है वो लेकर हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। देखिए, चेहरा काला पड़ जाता है और यहाँ से झाइयाँ भी पड़ जाती हैं, जो आँखों के नीचे काले काले से घेरे बन जाते हैं, तो ये देखने में बहुत ज़्यादा गंदे लगते हैं। और गर्मियों में इस तरह की प्रॉब्लम होती है, हर लेडीज़ के साथ होती है। धूप सूट नहीं करती है किसी को, तो कहाँ तक घर में बैठे रहोगे, बाहर तो जाना ही पड़ेगा काम करने के लिए। और ये जो हाथ पैर हैं ये बिल्कुल काले हो जाते हैं, तो इसके लिए भी हम एक रेमेडी शेयर करेंगे आप लोगों के साथ, और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो देखिए, हमारी गर्दन भी कितनी काली काली पड़ जाती है और जो हाथ पैर हैं, चप्पल पहने रहते हैं, वहाँ पर अलग अलग सा छिक जाता है, कहीं पर डार्क हो जाता है, कहीं पर साफ रहता है। तो इस तरह की आज सारी प्रॉब्लम ख़त्म करेंगे एक ही वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो चलिए, ज़्यादा बातें नहीं करेंगे, वीडियो को शुरू करते हैं। और ये घर पर जो हम बना रहे हैं फेस पैक, ये हमारा एकदम नेचुरल है, इसमें कोई मार्केट वाली चीज़ नहीं मिलाएंगे और केमिकल वाला कोई भी प्रोडक्ट नहीं मिलाएंगे। तो बहुत ही अच्छा पैक बनाएंगे जो हमारा बिल्कुल नेचुरल है, घर पर ही घर पर ही बनाएंगे। तो चलिए, ये हमने कटोरी ले ली है एक, और जो हमारा कॉफ़ी का पैकेट है एक बार हम यूज कर चुके हैं और इसमें थोड़ा सा बच गया है, ये अभी के लिए हो जाएगा। तो हम फेस पैक बनाएं तो उसे बनाकर रखते नहीं हैं फ्रिज में, हम तुरंत बनाते हैं, तुरंत ही लगाते हैं। तो ये ज़्यादा अच्छा रहता है, बना के रखो तो ये सही नहीं रहता, रख लेते हैं लोग, ज़्यादा बन जाता है कभी कभार तो रख लेते हैं। तो हमारा ये तुरंत के लिए है, एक चम्मच है लगभग, आराम से हो जाएगा। तो इसमें अभी दो चीज़ें हम और ऐड करेंगे। तो देखिए आप लोग आगे वीडियो में और एक बार ट्राई ज़रूर करें, तो बहुत ही अच्छा एकदम फेस पैक बनके तैयार होगा। तो इसमें चलिए मिलाते हैं अभी दो चीज़ें और। ये हमारा शहद है, शहद जो है हमारा घर का है शहद, एकदम फ्रेश शहद है, मार्केट वाला नहीं है। और बहुत बड़े बर्तन में तो इसे संभाल के लेना है हमें, और थोड़ा-थोड़ा करके लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं मिलाएंगे। पहले इतना ही रखेंगे, अगर कम लगेगा तो हम फिर से ले लेंगे इसमें से। और इसको अच्छे से मिलाते हैं। और ये शहद भी मीठा है और कॉफ़ी, ये दोनों देखिए कैसे एकदम पेस्ट सा बन जाता है, बहुत ज़्यादा टाइट। तो इसमें अभी दो चीज़ें मिलाएंगे और एकदम नेचुरल तरीके से हमारा ये पेस्ट बनके तैयार होगा। ये थोड़ा सा हमें कम लगा तो थोड़ा हमने और मिला लिया है इसमें शहद।
तो चलिए आगे दिखाते हैं। यह है हमारा नींबू। नींबू जो होता है वो हमारे चेहरे के लिए बहुत ही अच्छा होता है। किसी को ज़्यादा पसीना आता है, ऑयली रहता है और चेहरे पे गंदगी इकट्ठी रहती है, नाक पे और हमारे जो गाल होते हैं वहाँ पर काले काले से दाग पड़ जाते हैं, तो इसके लिए ये नींबू अच्छा रहता है। और किसी को अगर नींबू सूट नहीं करता है, चेहरे पे दा जैसे दाने हैं या कुछ बंदरक उंदरक है, तो नींबू ना डालें, उसको स्किप कर दें। तो हमने नींबू को मिला लिया है। इसमें एक चीज़ और ऐड करनी, जो ये तो बिल्कुल नेचुरल है, ये हमारा गेहूं का आटा है। ये हमारा गेहूं का आटा बहुत ही अच्छा है एकदम। अब इसको हम अच्छे से पेस्ट बनाएंगे और इसमें हमने पानी बिल्कुल ऐड नहीं करा है। नींबू देखिए, नींबू में काफ़ी अच्छा जूस निकल आया था, तो इसको हम अच्छे से मिला लेते हैं और मिलाने के बाद इसको हम अपने चेहरे पर अप्लाई करेंगे। और ये जो पैक बना रहे हैं हम, ये हफ्ते में तीन से चार बार आसानी से लगा सकते हैं, चेहरे पे कोई नुकसान नहीं होगा और एकदम नेचुरल है। ये फेस पैक बहुत ही अच्छा है, चेहरे के लिए भी अच्छा है और मौसम कैसा भी हो, चाहे गर्मी का हो चाहे सर्दी का हो, दोनों के लिए अच्छा है। अभी तो गर्मियाँ चल रही हैं तब भी बहुत ही अच्छा है फेस। तो चलिए अभी लगाएंगे, फटाफट से लगा लेते हैं। और लगाने के बाद हमें थोड़ी देर रोकना है, आधा से पौन घंटा तक रोकना है, तो ये अच्छे से हमारे चेहरे पे काम करेगा। तो यहाँ से इस तरह से रगड़ेंगे, जो हमारे छोटे-छोटे से चेहरे पे रोंगटे होंगे वो भी निकल जाएंगे। और रगड़ने से हमारे चेहरे पे जितनी सारी गंदगी होगी वो भी सारा साफ़ हो जाएगा। तो देखिए एक हमने ले लिया है भींजा कपड़ा, भीगा हुआ। अब इसी से हम पोंछ लेंगे सारा। तो रुमाल से अच्छे से साफ़ नहीं हो पाया तो हम पानी से साफ़ करके आए हैं नल पे जाके। देखिए कितना अच्छा ग्लो आया है, एकदम बहुत ही साफ चेहरा हो गया है एकदम। यहाँ से बाल भी निकल गए यहाँ से, और एकदम क्लीन है, साफ़ है, बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में भी। तो ये हमारा बहुत ही अच्छा पैक बनके तैयार करा था हमने घर पर ही, बिल्कुल नेचुरल तरीके से फ्रेंड्स। इसमें कोई केमिकल की चीज़ नहीं मिलाई थी हमने। और ये दिन में दिन में एक बार लगाएं और ज़्यादातर हो तो सुबह को ही लगाएं। सुबह को लगाने से पहले काम करेंगे, पहले हम लगाएँगे, फिर सारा काम निपटाएँगे, तब तक हमारा अच्छे से चेहरे पे एब्जॉर्ब भी हो जाता है। फिर इसको हम छुटाने के बाद फटाफट से नहा के एकदम फ्रेश हो जाता है हमारा चेहरा, तो बहुत ही अच्छा लगता है फ्रेंड्स। तो कैसा लगा आप लोग हमें ज़रूर बताना। और एक वीडियो हमारी बहुत अच्छे से चली, इसी तरह से इस पर भी हम अपना प्यार बनाए रखना। मिलेंगे इसी तरह से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.